डॉक्टर शलभ बंसल, रेडियोलॉजिस्ट, जो बीस वर्षों से हेल्थ केयर में एक सुप्रसिद्ध नाम है, जिन्हें देश व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजिंग करने का अनुभव प्राप्त है और अपने इसी अनुभव और एक्सपर्टीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आए हैं एक state of the art diagnostic centre. बड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन्न अत्यधिक शोर से होने वाली दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रोफोबिया व एंजाइटी को ध्यान में रखते हुए हमने एक hitech audio visual M R I system लगाया है। Tesla imaging and diagnostic centre.
मेरठ नगर निगम बवाल को लेकर ऊर्जा मंत्री सोमेंद्र तोमर को जिंदा जलाने की खुलेआम धमकी देने वाले मुकेश सिद्धार्थ को बीती रात पुलिस ने दिल्ली से गिरफ्तार कर लिया। मुकेश सिद्धार्थ को सिविल लाइन थाने लाया गया, जहां से उसे कोर्ट में पेश किया। कोर्ट ने मुकेश को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है। इस दौरान कार में बैठने को लेकर के भी मुकेश की पुलिस से तीखी नोकझोंक हुई। मुकेश ने साफ कहा कि वह अपराधी नहीं है जो इस तरह से ले जाया जाएगा। इस मौके पर मुकेश सिद्धार्थ ने मीडिया से कहा कि उसने जो ऊर्जा मंत्री को धमकी दी है वह उस पर अभी भी कायम है, बाहर आकर फिर आंदोलन किया जाएगा। इस बीच यह भी जानकारी में आ रहा है कि जिला प्रशासन मुकेश पर रासुका लगाने की तैयारी कर रहा है। दरअसल नगर निगम में तीस दिसम्बर को बोर्ड बैठक के दौरान जमकर हंगामा हुआ था। इस हंगामे के बीच वहां दोनों तरफ से हाथापाई व मारपीट हुई थी। मारपीट का केंद्र बने आशीष चौधरी व कीर्ति घोपला को विपक्षी दलों ने दलितों पर हमला करार देते हुए आंदोलन छेड़ दिया था। इसी क्रम में पूर्व विधायक योगेश वर्मा ने कमिश्नरी से कलेक्ट्रेट तक अपने समर्थकों समेत जुलूस निकालकर प्रदर्शन किया था। प्रदर्शन के दौरान ही सपा नेता मुकेश सिद्धार्थ ने भाजपाइयों के खिलाफ कोई कार्रवाई न होने पर डी एम, एस एस पी व उनके परिवार को भारी पुलिस व प्रशासनिक अफसरों के बीच जमकर कोसा था। साथ ही ऊर्जा मंत्री सोमेंद्र तोमर को जिंदा जलाने व घर को आग के हवाले करने की भी बात कही थी। पहले देखिए क्या कहा था मुकेश ने।
जिलाधिकारी, एस एस पी और अन्य अधिकारी बिल्कुल सुन नहीं रहे, बहरे हो गए। मैं तो दुआ करता हूँ ये परमानेंटली बहरे हो जाए, इनकी औलाद भी बहरे हो जाए। दूसरी बात ये, आज छह तारीख है और दस तारीख तीन दिन बीच में, ये तीन दिन कार्रवाई करें, मुकदमा कायम करें, सोमेंद्र तोमर को गिरफ्तार करें, धर्मेंद्र भारत को गिरफ्तार करें। अगर गिरफ्तार नहीं किया भाइयों तो एक बात और सुन लो, दस तारीख तक अगर सोमेंद्र की गिरफ्तारी नहीं हुई, या तो सोमेंद्र तोमर को जिंदा जलाया जाएगा या उसके घर में आग लगा।
दिल्ली से गिरफ्तारी के बाद आज कोर्ट में पेशी व जेल जाने के दौरान कचहरी में मुकेश की पुलिस से कार में बैठाने को लेकर के तीखी बहस हुई। देखिए।
अरे भाई बीच में बैठो, आप नहीं बैठने का। बैठो तो गाड़ी में आगे बैठ गया। आप बैठ जाइए, क्या दिक्कत है बैठने में? बैठो तो क्यों बैठूं मैं? अरे भाई आप कौन कह रहा है? बैठो गाड़ी बैठो, गाड़ी मैं आगे बैठूं, आप गाड़ी बैठो, अपनी गाड़ी बैठो, मेरी गाड़ी मेरी गाड़ी घेर के चलता। जो नियम कानून है उसकी बात, नियम कानून ये है। आप बैठो, नियम कानून थाने की जीप में। अरे गाड़ी बैठो ना आप, गाड़ी बैठो। अरे भाई साहब बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, गाड़ी बैठो। अरे भाई साहब बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। मैं आपको बहुत रिक्वेस्ट, आप बैठ जाओ, आप बैठो तो हम बता रहे हैं।
तो मैं इस साइड
अरे हम बैठा रहे हैं, आप बैठो, कोई दिक्कत नहीं होगी।
यहाँ First Byte Dot T V से गिरफ्तार मुकेश सिद्धार्थ ने यह कहा,
आंदोलन नहीं रुकेगा, आंदोलन होता रहेगा और मजबूत आंदोलन होगा। मैं दलितों को नहीं पिटने दूंगा किसी से, बी जे पी के लोगों से।
आप अपने बयान पे कायम है?
बिल्कुल अपने बयान पे कायम हूँ, सौ परसेंट कायम हूँ।
थाना सिविल लाइंस के अंतर्गत छह तारीख को एक प्रदर्शन के दौरान एक व्यक्ति मुकेश सिद्धार्थ हैं, इनके द्वारा बहुत ही आपत्तिजनक और भड़काऊ द्वेषपूर्ण बातें कही गई, जिसके आधार पर थाना सिविल लाइन में धारा एक सौ तैंतालीस, एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन ए, एक सौ पंद्रह, एक सौ छियासी, तीन सौ तिरपन, पाँच सौ पाँच सबसेक्शन दो, पाँच सौ छः और सात आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बत्तीस के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत किया गया है और इसमें जो अभियुक्त नामजद है उसको हिरासत में लेकर गिरफ्तार किया गया, जिसको माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है और वहां से फिर अग्रिम जो भी निर्देश होगा उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। और इसमें जो विवेचना है वो थाना सिविल लाइन से प्रचलित है।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए First Byte dot T V. नमस्कार।